जोहार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ExamHelper पे। जैसा कि दोस्तों आप सभी को मालूम था कि आज माननीय हाईकोर्ट में एक बहुत बड़ा फैसला आने वाला था, जो फैसला आ चुका है दोस्तों। मैं पूरा डिटेल आपको बताता हूं कि क्या था, कौन सा फाइल केस किया गया था, क्या डिटेल था, क्या छात्रों की डिमांड थी, ठीक है, और इस पे न्यायालय की क्या प्रतिक्रिया हुई। आप बने रहें, शुरू से अंत तक वीडियो को देखें, मैं पूरी जानकारी आपको वीडियो के माध्यम से देने का प्रयास करूंगा। तो जैसा कि दोस्तों आज 21 अक्टूबर 2019 को हाईकोर्ट में एक जजमेंट आने वाली थी, ठीक है, जो कि JPSC से रिलेटेड था। JPSC में जो फर्स्ट बार जब रिजल्ट निकाली गई थी छठी JPSC पीटी में, तो बिना आरक्षण नियमों का पालन करते हुए JPSC ने 206 नंबर लाने वाले जनरल को पास और 260 नंबर लाने वाले ओबीसी को फेल करार कर दिया था, जिसके कारण से बहुत सारे छात्र पीटी एग्ज़ाम में बाहर हो गए थे, उनकी रिजल्ट नहीं हुई थी। छात्रों ने लंबे समय तक आंदोलन किया। आंदोलन करने के बाद कैबिनेट बैठक हुई, जिसमें कैबिनेट के द्वारा निर्णय लिया गया और 206 नंबर के बराबर जितने भी लोग नंबर लाए थे सभी को पास करार दिया गया और इस तरह से टोटल रिजल्ट चौंतीस हज़ार के आसपास हुई, जिसके बाद भी छात्रों का आंदोलन रुका नहीं, उन लोग लगातार आंदोलन करते रहे। उन लोगों की एक ही मांग थी कि 15 गुना के साथ, ठीक है, विथ आरक्षण, यानी आरक्षण के साथ 15 गुना रिजल्ट JPSC प्रकाशित करे, तभी हम लोग मेन एग्जाम होने देंगे। और जब मेंस एग्जाम का डेट निकाली गई JPSC का, तो एग्जाम के एक दो दिन पहले भी छात्र लोग लंबे समय तक JPSC ऑफिस के सामने अपना धरना प्रदर्शन किए। रात दो बजे तक छात्र लोग वहां पे जमे रहे। इसके बावजूद अगले दिन एग्जाम थी, फिर भी बहुत सारे छात्रों ने मेंस एग्जाम का बहिष्कार किया। कोर्ट में पंकज पांडे के द्वारा केस फाइल की गई और लंबे समय प्रक्रिया के बाद कोर्ट में सुनवाई हुई और आज फाइनल जजमेंट आ गया। और जो कैबिनेट के द्वारा चौंतीस हज़ार रिजल्ट निकाली गई थी उसको माननीय हाईकोर्ट ने अमान्य कर दिया। देखिए, झारखंड हाईकोर्ट का बड़ा फैसला आया क्या कि वही विज्ञापन की शर्तों से रिजल्ट देने का निर्देश किया कि जो आपके विज्ञापन में आपने जो कंडिका में लिखा है उस हिसाब को आप फॉलो कीजिए, उसके अनुसार ही आप रिजल्ट निकालिए। यानी कहने का मतलब पंद्रह गुना रिजल्ट विथ आरक्षण के साथ अब निकाली जाएगी। लेकिन छात्र फिर भी अभी लगे हुए हैं। आगे इन लोगों की मांग है कि नहीं, अब जो भी हो पूरी प्रक्रिया को ही निरस्त किया जाए, पूरी प्रक्रिया को रद्द किया जाए। अगला स्टेप छात्रों का होगा वही कोर्ट में एक केस फाइल की जाएगी पूरी प्रक्रिया को निरस्त करने को लेकर के, क्योंकि काफ़ी समय भी छात्रों का इसमें बर्बाद हुआ है, लगभग पाँच साल छात्रों का बर्बाद हुआ है, जिससे काफ़ी छात्र प्रभावित हुए हैं। तो कह सकते हैं कि झारखंडी छात्रों की एक बहुत बड़ी जीत हुई। जो एक लॉबी लगाई गई थी वो कहीं ना कहीं नाकामयाब दिख रही है और छात्र जो संघर्ष कर रहे थे अंततः उनका फैसला आज उनके पक्ष में आया।
और इसमें झारखंड हाईकोर्ट ने भी अपनी मोहर लगा दी। चीफ जस्ट ये आप कह सकते हैं कि ऑनरेबल जस्टिस के द्वारा ये निर्णय लिया गया। ठीक है, आगे देखिए क्या दिया गया है। और देखिए ये हैं सत्यमेव जयते, यही पूरे ये किए थे, पूरे प्रक्रिया को निरस्त करने का जो फाइल किए थे केस वही किए थे। ठीक है, तो एक तरह से कह सकते हैं कि छात्रों की बहुत बड़ी जीत है, बहुत अच्छा एक तरह से कह सकते हैं संकेत है झारखंडी छात्रों का। पहली बार झार-, झारखंड हाई कोर्ट के द्वारा एक उचित फैसला दिया गया छात्रों के हित में। अब आगे चल करके इसे कह सकते हैं कि छात्रों में कहीं ना कहीं एक कोर्ट के प्रति, न्यायालय के प्रति एक विश्वास जगा। ठीक है, तो ये थी आज की सबसे बड़ी खबर, सबसे इम्पोर्टेंट खबर। छठी JPSC प्रक्रिया को, पूरी प्रक्रिया को फिर से देखते हुए पंद्रह गुना रिजल्ट निकालने का आदेश दिया गया, विज्ञापन की शर्तों से रिजल्ट देने का निर्देश दिया गया माननीय हाईकोर्ट के द्वारा। ठीक है दोस्तों, तो आगे की अपडेट के लिए आप बने रहे हमारे चैनल में। जैसे भी कुछ अपडेट मिलता है मैं आप लोगों को अपने चैनल के माध्यम से देने का प्रयास करूंगा। धन्यवाद दोस्तों। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें।